Welcome back to my YouTube channel. I am Dev, this is my YouTube channel. आज की इस वीडियो के अंदर हम कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कस करेंगे, साथ ही हम ये भी बताएंगे कि कितने नंबर वालों को जो है कंफर्म कॉलेज मिल जाएगी, नोटिफिकेशन जो है आउट कब होगा, काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी, इसके बारे में हम आपसे डिस्कस करेंगे और काउंसलिंग में अभी देरी क्यों हो रही है इसके बारे में मैं आपसे डिस्कस करेंगे। किस किस स्टूडेंट को कौन कौन सी कॉलेज मिलेगी और आपको कौन सी कॉलेज नहीं लेनी है, ये मैंने एक अलग वीडियो बना रखी है कि आपको कौन कौन सी कॉलेज नहीं लेनी है, कौन कौन सी कॉलेज जो है काउंसलिंग के टाइम पर नहीं भरनी है। तो चलिए बता देता हूँ कौन सी क्या वीडियो है जिनमें मैंने आप लोगों को क्या क्या इन्फॉर्मेशन दे रखी है। और आज सभी के जो भी पिछली वीडियो थी, जो कि अभी दो तीन दिन से वीडियो नहीं आ रही थी, तो जो हमारी लास्ट वीडियो थी उसके नीचे के जो भी comment है सभी का रिप्लाई दूंगा। तो आप सभी के जितने भी comment हैं सभी का रिप्लाई भी मिल जाएगा। तो जिन्होंने अभी तक the science club Dausa यूट्यूब channal को सब्सक्राइब नहीं किया उनको क्या करना है मैं बता देता हूं। तो सबसे पहले सबसे पहले आप लोगों को आ जाना है यहाँ पर। आ, आ, अभी आप अगर मेरी वीडियो देख रहे होंगे तो आप लोगों को कैसे क्या चलेगा, तो देखिए सबसे पहले अगर हम यहाँ पर सर्च करते हैं the science club Dausa, ये हमारा चैनल आ गया। अब मैं आपको बताऊंगा कौन सी, अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे और अभी हमारे बीस हज़ार सब्सक्राइब भी कंप्लीट होने वाले हैं। तो प्लीज़ आप थोड़ी सी हेल्प करें, जितने लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि फटाफट से बीस के हो जाएं और थोड़ी सी खुशी हमको भी मिले, थोड़ी सी आपको भी मिलेगी। तो जिन्होंने अभी तक नहीं किया है आ, कर लीजिए एक बार, और ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे शेयर करें एक बार, तो जल्दी से हमारे सब्सक्राइब भी कंप्लीट हो जाएंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो मैं उन स्टूडेंट को बताना चाहूँगा जो अभी दो हज़ार तेईस में एग्जाम दिए हैं और उनके कम नंबर आए हैं, उनके लिए मैंने ये देखो ये वाली वीडियो बना रखी है। मैं आपको बताऊं, जैसे हम चैनल खोलेंगे, चैनल पर जाएंगे, चैनल पर गए, यहाँ पर अगर हम बात करें तो शॉर्ट वीडियो आ रही है, लेकिन अगर मैं एक बार फ़ोन को पोर्ट्रेट करता हूँ तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो कहाँ गई वो वीडियो, चलिए ऐसे ही बता देता हूँ, ये रही वो वीडियो, आ, ये रही। ये जो आप वीडियो देख रहे हैं RUHS UP Bihar कैसे करें तैयारी, क्या क्या सिलेबस है, ये वीडियो आप देख सकते हैं। जो दो हज़ार चौबीस में अभी तैयारी करना चाहता है वो मेरे पास कॉल करते हैं, सर हम तैयारी कैसे करें, तो आप एक बार इस वीडियो को देखें, चेकआउट करें इसके अंदर क्या है, उसके बाद जो है आप लोग मेरे पास comment करें या मैसेज करें, या फिर आप जो भी व्हाट्सएप पर मैसेज करें, या आप जो है कॉल भी कर सकते हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि आपको कौन-कौन सी कॉलेज नहीं भरनी, इसके लिए मैंने ये वीडियो बना रखी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये जो वीडियो है फर्स्ट राउंड काउंसलिंग, ये जो वीडियो है कि फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में ये कॉलेज कभी मत भरना, इनको मत भर देना, मैं पहले बता रहा हूँ, चाहे नई हो चाहे पुरानी हो। आ, कोई कई यूट्यूबर बता रहे हैं कि अगर पुरानी है तो भर दो। मैं अगर आपको बताऊं तो एक कॉलेज ऐसी है जो कि सात साल पुरानी है, लेकिन फिर भी उस कॉलेज का रिजल्ट अटका हुआ है, उसको आईएनसी से मान्यता नहीं मिली है, जबकि वो कॉलेज सात साल नहीं दो हज़ार आठ से वो कॉलेज चल रही है और दो हज़ार चौबीस में जाके उसको दिक्कत हुई है, मतलब तेईस बाईस वाले जितने भी स्टूडेंट हैं उनको दिक्कत हुई है। तो प्लीज़ आप, मैं कहूँगा आप उन कॉलेजेस को ना भरें, ठीक है। चलिए अब ये जो हमारी वीडियो थी इसके नीचे जो भी comment आए थे उनको हम देख लेते हैं। इसके नीचे जो भी comment आए हैं हम उनको एक बार देख लेते हैं। इक्यासी comment हो गए लगभग। चलिए सबसे पहला है कि काउंसलिंग स्टार्ट नहीं हुई है अभी तक, नहीं हुई है वो तो हमें भी पता है, लेकिन जैसे ही होगी आप सभी को तुरंत अपडेट दे दूंगा मैं, ठीक है। मैं भी बस यही देखता रहता हूं कि क्योंकि तीन दिन से वीडियो नहीं आ रही थी, आप सभी को भी पता है, वो इसीलिए नहीं आ रही थी कि काउंसलिंग कब स्टार्ट होगी, इसका नोटिफिकेशन देखने के लिए अभी कॉल कर रहा था मैं और बात कर रहा था कि आखिर देरी क्यों हो रही है। तो देरी का कारण मैं आपको बता देता हूँ देरी क्यों हो रही है। देरी इसलिए हो रही है क्योंकि अभी देखो सबसे पहले तो RUHS में हड़ताल चल रही है कर्मचारियों की, क्योंकि आप सभी को पता होगा जो स्टूडेंट हैं जो 2021-22 वाले जो भी स्टूडेंट हैं उनका फर्स्ट ईयर का रिजल्ट नहीं आया, आप सभी को पता होगा जो भी प्रोविजनल वाले स्टूडेंट हैं उनका रिजल्ट नहीं आया, तो उसके चक्कर में अभी RUHS में हड़ताल चल रही है। RUHS जो है उसके जो केस है उसको सुलझाने में लगी हुई है, तो इस चक्कर में आपकी जो काउंसलिंग है वो डिले हो रही है। बाकी अभी रिवाइल का रिजल्ट आने वाला है और जो सप्लीमेंट्री के फॉर्म भी अभी चालू होंगे, इस चक्कर में भी आपकी थोड़ी वो हो रही है, लेकिन अभी हो जाएगी दो चार दिन के अंदर, जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा हम आपको बता देंगे। हिंदी मीडियम से कौन है लाइक करें सभी, ज़्यादातर स्टूडेंट हिंदी मीडियम से ही हैं मेरे भाई, ठीक है, ज़्यादातर जितने भी स्टूडेंट हैं वो हिंदी मीडियम से ही हैं। सर काउंसलिंग करवाते टाइम गैप सर्टिफिकेट चाहिए क्या या फिर रिपोर्टिंग के टाइम पर? बिल्कुल बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इससे बहुत सारे स्टूडेंट का डाउट क्लियर होगा। काउंसलिंग जब आप करवाएंगे तो आपको किसी तरीके की कोई भी डॉक्यूमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ आपको आपका डेट ऑफ बर्थ, आपके फॉर्म नंबर होने चाहिए, इससे आप लोगों का काम हो जाएगा। थैंक यू वेरी मच भैया, okay thank you, welcome, thank you very much भैया जी। कास्ट सर्टिफिकेट अभी न्यू बनवाया है, पहले वाला दो ईयर ओल्ड बनवाया था, मंथ चल जाएगा? हाँ बिल्कुल चल जाएगा। Okay Shivani Rajput, okay. Central caste certificate लगता है क्या? नहीं। सत्तर ओबीसी में कौन सा कॉलेज मिलेगा? सत्तर ओबीसी में आप लोगों को जो कॉलेज मिलेगा वो RUHS मिलने के चांस है, लेकिन गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। आप अगर जहाँ से भी हैं आप वहाँ का गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिल जाएगा। थैंक यू सर, वेलकम. ये लो आपको रिप्लाई भी दे दिया, वेलकम.
ओके चलिए नेक्स्ट comment है हमारे पास। नेक्स्ट comment ये है, एस टी सेवेंटी फाइव पर गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा क्या? सेवेंटी फाइव परसेंट है, हाँ मिल जाएगा भाई। RUHS पैरामेडिकल की काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी? काउंसलिंग अभी मतलब दस दिन के अंदर अंदर हो जाएगी, शेड्यूल आपको देखने को मिल जाएगा। अट्ठाईस मार्क्स है, एस सी कैटेगरी में प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा क्या? नहीं मिलेगा, चांस ही नहीं है। लेकिन फिर एस सी कैटेगरी से हो तो चांस थोड़ा सा लास्ट थर्ड राउंड काउंसलिंग में अगर कोई सीट खाली रह जाती है तो I think मिल सकती है। सिन्हा साठ मार्क्स वालों का क्या होगा? गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के चांस हैं, न्यू गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के चांस है। अड़सठ ओबीसी पर मे, मेल दौसा मिल जाएगा क्या? मिल जाएगा, मिल जाएगा भैया। सर कितने नंबर पर गवर्नमेंट कॉलेज मिलता है? Help me sir, answer me OBC में कितने नंबर पर गवर्नमेंट कॉलेज मिलता है? सिक्सटी फाइव प्लस नंबर अगर आपके हैं तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। सिक्सटी फाइव ओबीसी मेल को मनचाही न्यू गवर्नमेंट कॉलेज बिल्कुल मिल जाएगी, मिल जाएगी। ब्रो प्लीज़ ये बता दो कि माइग्रेशन कॉलेज वाले ही लगाएंगे क्या? हाँ हाँ कॉलेज से लगेगा माइग्रेशन। अड़सठ मेल ओबीसी दौसा मिल जाएगी क्या? बिल्कुल मिल जाएगी। AIIMS BSc nursing entrance exam के लिए कौन सी बुक बेस्ट होगी चैप्टर वाइज? इसके लिए मैं पर्सनल वीडियो बनाऊंगा, ठीक है सर। तैंतीस पर मिल जाएगा क्या प्राइवेट? कम चांस हैं भाई। थर्टी नाइन ई डब्ल्यू एस पर जयपुर अलवर की प्राइवेट I N C college मिल जाएगी क्या? थर्टी नाइन पर बहुत कम चांस है सर। मेरे एस सी कैटेगरी में सिक्सटी टू नंबर हैं, आए हैं तो पाली बाढ़ में हाँ मिल जाएगी आपको। Fifty five girls government college मिलने मिलेगा क्या बताओ? चांस है, सेकंड राउंड काउंसलिंग तक चांस है आपको, ठीक है। फर्स्ट में तो नहीं मिलेगा। फिफ्टी सिक्स काउंसलिंग करवानी नहीं है राजस्थान कैटेगरी में, हाँ प्राइवेट मिल जाएगा, प्राइवेट कॉलेज भरना। हेलो भैया प्लीज़ माय क्वेश्चन आंसर दो प्लीज़, मैं बट बहुत सैंतालीस नंबर ओबीसी फीमेल को, हाँ प्राइवेट मिल जाएगा, प्राइवेट नहीं जो प्राइवेट कॉलेज है वो मिल जाएगी, हाँ चल जाएगा। भैया गर्ल्स हॉस्टल, हॉस्टल के बारे में बताओ कुछ, कहाँ क्या है हॉस्टल? नेक्स्ट वीडियो आ जाएगी, P Y Q book, next video reply करो। ओके हाँ ई डब्ल्यू एस पर से प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा, इकतालीस ई डब्ल्यू एस में प्राइवेट कॉलेज चांस है सेकंड राउंड काउंसलिंग तक वेट करो। ओबीसी फीमेल में गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा क्या? बिल्कुल मिल जाएगा। सेवेंटी सिक्स मार्क्स पर RUHS मिल जाएगा क्या? बिल्कुल भैया। सिक्सटी फोर पर एनी चांस गवर्नमेंट, बिल्कुल सिक्सटी फोर पर गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, न्यू गवर्नमेंट कॉलेज पक्का मिल जाएगा। क्या एन सी ई आर टी पढ़ने से हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा, अगर आप एन सी ई आर टी पढ़ लेते तो आपको sms college मिल जाएगा जयपुर के।
अड़सठ ओबीसी गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा क्या? हंड्रेड परसेंट सही बताना। मिल जाएगा, गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, पक्का मिल जाएगा। क्या नाम है इसका? प्रदीप ढाका। भैया मेरे अस्सी मार्क्स हैं, तो नंबर वन पे S M S then R H S fill कर सकती हूँ क्या, प्लीज़ बताओ। ओके, ये प्लीज़ में इतने सारे जड़ लगा दिए। हाँ मिल जाएगा, मिल जाएगा, नो टेंशन। 49 एस सी मेल कौन सा कॉलेज मिलेगा आपको? भैया एस एम एस कॉलेज मिलेगा आपको, प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है प्रमोद, प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट है, मतलब कुछ लोग ऐसे हैं जो कि अब ये देखो इसने क्या बोला है कि तू एक ही बात के लिए कितनी वीडियो बनाता है। अब इससे आपको क्या, मैं कितनी भी वीडियो बनाऊं, हैं? तुमसे पूछकर थोड़ी ना बनाऊंगा मैं वीडियो कि मुझे क्या वीडियो बनानी और क्या नहीं बनानी है। ओबीसी से हूँ, चलो कोई नहीं, छोड़ो, ऐसे लोग आते रहते हैं जाते रहते हैं। ओबीसी से हूँ बट कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है भाई, क्या होगा? एडमिशन 75 मार्क्स हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लो ना, नहीं है तो क्या हुआ, बनवा लो। Sixty six sixty six female general category से हूँ, मुझे गवर्नमेंट कॉलेज हाँ मिल जाएगा आपको, दिव्या सागर मिल जाएगा। सिक्सटी वन पर न्यू गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा क्या ओबीसी में? हाँ चांस है, फर्स्ट राउंड में मिलने के चांस है आपको। फिफ्टी राउंड नाइन में जनरल गर्ल्स को government college first round second round में मिल जाएगा आपको, जनरल से और हो आप तो यार, फिर भी चांस तो है, मिल जाएगा। हाँ okay. Urmila 58 SC category female Nagaur की गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकती है क्या फर्स्ट राउंड में? फर्स्ट में तो नहीं, लेकिन सेकंड में मिल जाएगी आपको, ठीक है। चलिए इतने ही comment थे, बाकी मैं भी अभी कॉलेज जाऊंगा, सुबह सुबह वीडियो शूट कर रहा हूँ, कॉलेज जाऊंगा, अभी लेट हो रहा हूँ, तो चलिए नेक्स्ट वीडियो जो भी आएगी उसके अंदर आप सभी के और डाउट क्लियर कर दिए जाएंगे। अभी देखो वीडियो बनाने के लिए भी कोई कंटेंट तो है नहीं हमारे पास, तो हम क्या ही वीडियो बनाए, तो आपके comment पढ़कर ही वीडियो बना लेते हैं ताकि आप लोगों से हमारा कम्युनिकेशन होता रहे, बस इसलिए, ठीक है। तीन दिन से वीडियो नहीं आ रही थी, कुछ कंटेंट ही नहीं था कि क्या बनाए वीडियो, तो आप नीचे वीडियो में नीचे comment करो कि हमें किस, मुझे किस टॉपिक पर वीडियो बनानी चाहिए। देखता हूँ आप लोगों के comment, सभी के मैं comment पढ़ता हूँ, जैसे आज पढ़े ना वैसे मैं पढ़ लेता हूँ जब भी टाइम मिलता है, कॉलेज में लंच के टाइम पे या छुट्टी के टाइम पे या घर आते टाइम, जब भी, जब भी टाइम मिलता है मैं comment पढ़ लेता हूँ। तो आप नीचे इस वीडियो के नीचे आप comment करें कि किस टॉपिक पर मुझे वीडियो बनानी चाहिए, उसी टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियो आएगी।
चलिए देखता हूँ कौन-कौन क्या कमेंट करता है, और जो भी मुझे अच्छा टॉपिक लगेगा हाँ कि इससे हेल्प होगी तो उस टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा। उस पर्टिकुलर व्यक्ति का नाम भी बताऊंगा कि इसने मेरे को ये टॉपिक सजेस्ट किया और मैंने इस टॉपिक पर वीडियो बनाई, ठीक है। तो देखते हैं कितना क्या रेस्पॉन्स आता है। नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें इस चैनल को, अभी सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें। अपने आप सभी को पता है मात्र कितने सब्सक्राइब बच रहे हैं, ये देख लो, मात्र अपने जो सब्सक्राइब बच रहे हैं वो यहाँ पर अगर हम बात करें डेढ़ सौ सब्सक्राइब बच रहे हैं। मैं आपको एक बार वाई टी स्टूडियो खोल के भी बता देता हूँ। ये यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो ये रहा हमारा Y T studio, and then यहाँ पर देखो उन्नीस हज़ार आठ सौ सत्तावन सब्सक्राइब हो चुके हैं। और अब सिर्फ आप सभी को पता है कितने सब्सक्राइब बचे हैं, मात्र एक सौ चालीस सब्सक्राइब बचे हैं। तो देखते हैं कल या परसों के अंदर हो जाते हैं तो ठीक है, फिर अपन कॉलेज के अंदर सेलिब्रेशन भी कर लेंगे। बाकी मैं मिलता हूँ गाइस नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।